नमस्कार दोस्तों, DrDevindraSehraShow, ये मेरे शो का नाम है जिससे आप जुड़ चुके हैं, उस सब के लिए आपका शुक्रिया। आज हमारी सीरीज़ बदहज़मी एसिडिटी के ऊपर ये तीसरा एपिसोड है। पिछले दो एपिसोड में मैंने बेस बनाया था ये बताने के लिए कि एसिडिटी का मेन कारण क्या होता है, और वो नटशेल में ये था कि हमारी जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, जैसे हम 40 साल को क्रॉस करते हैं, हमारी एसिड प्रोडक्शन कम हो जाती है। एसिड प्रोडक्शन कम होने को अगर हम अपने मोटापे, लाइफस्टाइल के साथ जोड़ दें, जैसे हैवी मील खाएं या हम फैटी मील खाएं या खाना खाने के बाद एकदम सोने चले जाएं, वॉक नहीं करें, तो ये एसिड हमारे स्टमक से हमारे फूड पाइप की तरफ लोअर फूड पाइप जंक्शन से क्रॉस करते हुए पहुंच जाता है, क्योंकि उम्र किस बढ़ने के साथ साथ जैसे जैसे एसिड कम होता है, ये जंक्शन भी बाकी मसल की तरह लैक्स होता जाता है। और हम अपने सिम्टम्स को रिलीव करने के लिए एंटासिड, डाइजिन जैसे होती है, रेनिटिडीन, फेमोटिडीन वगैरह का यूज़ कर कर एसिड प्रोडक्शन और कम कर देते हैं, जिससे हमारे को रेट्रोस्टर्नल बर्निंग में, एसिडिटी में, हार्ट बर्न जिसको कहते हैं, उसमें आराम तो आता है, लेकिन हमारी बीमारी ठीक नहीं होती, वो धीरे-धीरे बढ़ती जाती है। ये मैंने पिछले दो वीडियोस में सरल भाषा में समझाने की कोशिश की थी। तो आज का विषय, अगर आप इस चीज़ से कन्विंस हैं तो आगे देखना, अगर नहीं है तो आप बेशक इसको आगे देखना पसंद ना करें तो छोड़ के आप जा सकते हैं। बिकॉज जो मैं आपको बताऊंगा मेरे अपने विचार में, अगर आप में सेक्स की वीकनेस आ रही है, अगर आप थके थके महसूस करते हैं, अगर आप हमेशा कमज़ोर से, पेट खराब से परेशान रहते हैं, अगर आप आर्टिफिशियल बी कॉम्प्लेक्स वगैरह खा खा कर देख चुके हैं और आपको आराम नहीं आया, आप में डिप्रेशन भी आ रहा है, तो ये सब कुछ आपकी इस बदहज़मी से रिलेटेड हो सकता है, जिसके लिए आगे पाँच मिनट में आपको बड़े सरल उपाय मैं आपको बताऊंगा, जिससे कि आपकी ये एसिडिटी बिना दवाइयों के ठीक हो जाएगी। सबसे पहले तो जो दवाइयाँ आजकल आप अपनी एसिडिटी के लिए ले रहे हैं, जैसे पेंटाप्राजोल है, रेबिप्राजोल है, ओमिप्राजोल है, या रेनिटिडीन है, फेमोटिडीन है, सिमेटिडीन है, या आप ओकेजनली डाइजिन ले लेते हैं, तो इन सब का प्रयोग आपको छोड़ना पड़ेगा। और आप थोड़ा परेशान होंगे कि मैं एकदम कैसे छोड़ूं। एकदम छोड़ने को मैं कह भी नहीं रहा, क्योंकि ये देखा गया है कि जब भी आप प्रोटॉन पंप इनहिबिटर जैसे ओमिप्राजोल वगैरह एकदम छोड़ने की करते हैं तो रिफ्लेक्स एसिडिटी ज़्यादा बनती है। तो आपको ये एकदम नहीं छोड़ने, ये आपको धीरे धीरे टेपर ऑफ करके कम करने हैं।
दूसरा, जैसे साइंटिफिक हम चल रहे थे, हमने देखा कि ये जो एसिडिटी हार्ट बर्न की फीलिंग है वो इसलिए आती है क्योंकि आपके स्टमक का एसिड जो उम्र के हिसाब से कम बन रहा है वो लैक्स वेल्व की वजह से चेस्ट में जाता है, ईसोफेगस में जाता है, जिससे आपको प्रॉब्लम कर सकता है या करता है, जिससे आपको हार्ट बर्न होता है, जिसके लिए आप इनो, डाइजिन वगैरह लेते हैं। तो इसको दूर करने के लिए आपको क्या करना होगा, हम एक एक करके चलते हैं ताकि कोई पॉइंट मिस नहीं करें। सबसे पहले L E S, lower oesophageal sphincter, इसकी टोन को जो उम्र के हिसाब से कम हो रही है हमें बढ़ाना है। लोअर ईसोफेजियल स्फिंक्टर की टोन दो चीज़ों पर निर्भर करती है। एक तो ये फिजियोलॉजिकल स्फिंक्टर होता है और इसकी इनर्वेशन जो है सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक दोनों होती है। समझाने के लिए मैं बोल दूं, सिंपैथेटिक वो होती है जो फ्लाइट एंड फ्लाइट कहते हैं, जो हमारे कंट्रोल में नहीं होता, टेंशन हो तो ये लैक्स हो जाएगा या ये कंस्ट्रिक्ट हो जाएगा। इन अदर वर्ड्स हमारे मूड से, हमारे स्ट्रेस से इसके ऊपर असर पड़ता है। दूसरी होती है पैरासिम्पैथेटिक, जो ऑटोमेटिकली चलती रहती है। ये दोनों पार्ट होते हैं ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम के। तो जब सिंपैथेटिक बढ़ता है, पैरासिम्पैथेटिक कम हो जाता है। तो इस टोन को नॉर्मल रखने के लिए आपको एक स्ट्रेस फ्री लाइफ लीड करनी पड़ेगी इंटेंशनली। छोटे मोटी परेशानियों से दूर होना पड़ेगा, भगवान में ज़्यादा विश्वास करना पड़ेगा। जिस प्रकार से आप गुरुद्वारे में जाएं, वहाँ सिख लोग ऊपर भगवान को देखते हुए कहते हैं मंजूर है, एक्सेप्टेंस, जो हो रहा है वो अच्छा हो रहा है और अच्छा होगा। जब तक कि आप ये विचार स्पिरिचुअली दिमाग में नहीं डालेंगे, आपका जो सिंपैथेटिक सिस्टम है ठीक काम नहीं कर पाएगा और ये स्फिंक्टर लूज रहेगा। और वॉक करेंगे, बाकी चीज़ें जो अच्छे लाइफस्टाइल के साथ जुड़ी होती हैं वो सब करेंगे। खाना तीन घंटे के बाद सोएंगे खाना खाने के बाद। दूसरा, इस स्फिंक्टर को, फिजियोलॉजिकल स्फिंक्टर को फिर कंस्ट्रिक्ट करता है मसल, जो हमारा डायाफ्राम कहलाता है। ये डायाफ्राम जो है ये हमारे ईसोफेगस फूड पाइप के नीचे वाले हिस्से में इसको कंट्रोल करके रखता है टाइट मसल्स के साथ। जब ये लैक्स हो जाता है तो आपने अपने अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट में कई बार पढ़ा होगा हाइटस हर्निया। जब थोड़ा सा स्टमक डायफ्राम से ऊपर निकलने लगता है, जिनके अंदर ये डकार की फीलिंग और इस तरीके की फीलिंग ज़्यादा आती है कि उनको छाती में जलन हो, तो आपको इसको टाइट करने के लिए क्या करना है, सबसे पहले है योगा, प्राणायाम। आपको प्राणायाम के कई फायदे बताए गए होंगे, जैसे कपालभाति है, जो अवलोम विलोम है, या इवन डीप ब्रीदिंग। ये क्या है? ये बेसिकली डायफ्रामेटिक एक्सरसाइजेज हैं। इससे आप गहरा सांस लेंगे, छाती में सांस भरेंगे तो डायफ्राम फूलेगा, नीचे जाएगा, आपका फेफड़ा और एक्सपेंड होगा। डायफ्राम जब नीचे जाएगा ये ईसोफेगस को ऐसे करके कंस्ट्रिक्ट कर देगा। आप सोचिए ईसोफेगस ऐसा है, और इस इस ओपनिंग में है और आप इसको और कंस्ट्रिक्ट कर लिया, फिर ऐसे खोला, ऐसे बंद किया, तो ये जो है ये मसल टाइट होता जाएगा। एक और आसन जो मेरे ख्याल से बहुत इंपॉर्टेंट होगा, जिसके ऊपर बाकी चीज़ों के लिए ज़्यादा बात की जाती है, हाजमे की बात की जाती है, एसिडिटी अलोन पर बात नहीं कर जाती, वो है मंडूक आसन। मंडूक आसन क्या है आप नेट पर मेरे इस वीडियो के बाद देख लेना, आपको इसके ऊपर डेमोन्स्ट्रेशन के कई मिल जाएंगे। मैं मंडूक आसन के लिए इस लिए बता रहा हूँ क्योंकि मैं जब भी आपसे बात करता हूँ मैं काफ़ी रिसर्च करके करता हूँ, और मैंने नोट किया कि चाइना में या वहाँ के वेलनेस सेंटर्स के अंदर वो क्या बताते हैं कि आप खूब छाती में सांस भरो और अपना सर नीचे अपने घुटनों के नीचे तक ले जाके ज़ोर से सांस छोड़ो, और जब आप छोड़ रहे हो अपनी ये दोनों उंगलियां अपनी नाभि पे अपने हाथ रख लो, और इस तरीके से आप गैस्ट्रो ईसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज़ को ठीक कर सकते हो। तो मैंने देखा ये तो बिल्कुल हमारे हिंदुस्तान में चलने वाला मंडूक आसन वो बता रहे हैं। फ़र्क इतना है कि हम इसको योगा और स्पिरिचुअल के हिसाब से बताते हैं, वो एक फिजिकल एक्सरसाइज के हिसाब से बताते हैं। तो मैंने आपको बताया एक मंडूक आसन करेंगे, एक प्राणायाम करेंगे, इन दोनों से GERD में बहुत फ़ायदा होगा। और इसके साथ स्ट्रेस दूर करेंगे, उससे आपका जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम है कम स्टिमुलेट होगा, जिससे पैरासिम्पैथेटिक ज़्यादा होगा, जिससे फिजियोलॉजिकल टोन इस मसल मसल की बढ़ जाएगी। तो ये तो आ गया कि आप किस तरीके से अपने लोअर ईसोफेजियल स्फिंक्टर या फूड पाइप के लोअर एरिया को ठीक करें। अब आगे क्या है कि हम अपने स्टमक की टोन को कैसे बढ़ाएं, अपने स्टमक के कंटेंट्स को अब्यूज़ कैसे नहीं करें। उसके लिए ज़रूरी क्या हो जाता है कि हम हैवी मील ना खाएं, क्योंकि ये जो लोअर ईसोफेजियल स्फिंक्टर है इसके खुलने के कारणों में आते हैं हैवी मील, फैटी मील और मुश्किल से पचने वाला खाना। तो अगर आप इन सबको अवॉइड करेंगे और एक पौष्टिक आहार थोड़ा खाएंगे, बेशक फ्रीक्वेंट खाएं, और उससे ये चीज़ नहीं होगी। और एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, गैस्ट्रिक एम्प्टिंग टाइम क्या होता है। गैस्ट्रिक एम्प्टिंग टाइम होता है कि जब भी हम कुछ खाना खाते हैं वो दो घंटे के बाद हमारे स्टमक से रिलीज होता है। एक बात आपको बड़ा कम बताई जाती है कि डायबिटिक के पेशेंट्स में हमारे स्टमक की गैस्ट्रिक एम्प्टिंग टाइम बढ़ जाता है, जिससे हम मेडिकल टर्मिनोलॉजी में गैस्ट्रोपैरेसिस कहते हैं। इसके बढ़ने के दो कारण होते हैं। एक तो दवाइयाँ जो हम पेशेंट को दे रहे होते हैं डायबिटीज़ की, दूसरा डायबिटीज़ पर से जो हमारे ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम को ख़राब करती है। तो अगर आप इंटरमिटेंट फास्टिंग कर पाएँ तो भी आपको फ़ायदा होगा। इंटरमिटेंट फास्टिंग क्या होती है इसके ऊपर एक अलग वीडियो बनानी पड़ेगी, लेकिन प्रैक्टिकली मैं आपको ये कह सकता हूँ, जैसे मेरे पिछले वीडियो देख लेना, आप आठ घंटे का अंतर तो रख सकते हैं, सात साढ़े सात बजे तक डिनर कर लीजिए। बेस्ट है कि ग्यारह बजे आप ब्रेकफास्ट कीजिए और सुबह थोड़ा ड्राई फ्रूट और एक कप चाय पी लीजिए। अब आ जाते हैं हम किस तरीके से नेचुरल तरीके से अपने स्टमक में एसिड को बढ़ाएं।
ये एक बड़ा इम्पोर्टेंट विषय है जिस पर मॉडर्न मेडिसिन के डॉक्टर बात नहीं करते। और दूसरा, हम अपनी डाइजेस्टिव एंजाइम्स को क्यों ना लें, क्योंकि मैंने आज तक किसी भी डॉक्टर को डाइजेस्टिव एंजाइम्स लिखते हुए नहीं देखा। इसकी वजह क्या है? शायद हम लोगों को उस तरह की नॉलेज नहीं दी जाती, हमारे को फार्मा कंपनी ज़ोर नहीं देती, पर डाइजेस्टिव एंजाइम्स केवल पुराने ज़माने के डॉक्टर जो मुझसे भी ज़्यादा उम्र में है वो देते थे। और मुझे याद है कि जब हम डॉक्टरी साइंस में आए थे, प्रैक्टिस शुरू किया था, उस समय कार्मिनेटिव मिक्सचर देने का ज़माना था जो आजकल ख़त्म हो चुका है। तो बात करते हैं कि एसिड को कैसे बढ़ाएं। एसिड को बढ़ाने का सबसे आसान तरीका है वो फ्रूट लें जो हमें एसिडिटी देते हों और नेचुरल तरीके से बढ़ाएं। नेचुरल तरीके से क्या है? सबसे पहले नींबू। आप नींबू को एक प्रैक्टिकली दवा मानकर रोज़ एक या दो पूरे नींबू हर डाइट के साथ ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर में लीजिए। इससे natural form of vitamin C मिलेगा। जो सिंथेटिक विटामिन सी बाजार में मिलता है, पर्सनली मैं उसके फेवर में नहीं हूँ, क्योंकि वो बाकी कुछ अदर चीज़ों के साथ मिला होता है कि उसकी लाइफ लंबी हो, शायद वो उसके एब्जॉर्प्शन डिक्रीज कर सकते हैं। दूसरा, जो नेचुरल नींबू का रस है उसमें फाइटोन्यूट्रिएंट्स, फ्लेवोनॉइड्स, बाकी एंटीऑक्सीडेंट भी मिले होते हैं जो सिंथेटिक फॉर्म में प्योर एस्कॉर्बिक एसिड ही रह जाता है। तो आप नींबू खूब लीजिए। और दूसरा जिंजर। जिंजर हमारे पेट की एसिडिटी को कुदरती बढ़ाएगा और जिसके ऊपर कोई आप कंट्रोवर्सी नहीं ढूंढ सकते। तीसरा है आंवला। आंवला रॉ फॉर्म में हमारे शरीर में एसिडिटी बढ़ाने के लिए हमारे पेट में सबसे ज़रूरी है। शरीर में मैंने गलत बोला क्योंकि जैसे विटामिन सी भी है, ये जा बेशक एसिडिक होते हैं, आंवला एसिडिक होता है, लेकिन हमारे शरीर में जाकर ऐसे केमिकल रिएक्शन रिलीज करते हैं कि जो प्रोडक्ट बनते हैं वो एल्कलाइन हो जाते हैं और हमारी बॉडी को एसिडिक नहीं रहने देते। विटामिन सी का एक फ़ायदा और मैं आपको बता दूं कि कैंसर सर्वाइवर्स में अगर विटामिन सी दिया जाए तो उनको एक अलग किस्म का बेनिफिट सोचा गया है, बिकॉज अगर आप high dose of vitamin C intravenous patients, cancer patients को देते हैं तो cancer cells in vitamin C की डिपोजिशन से कई बार मरे हुए पाए गए हैं और इतना बड़ा हैवी और टॉक्सिक डोज हो जाता है कि अभी इसको प्रैक्टिस में मैं ऑन्कोलॉजिस्ट नहीं हूँ, क्या यूज़ किया जाता है क्या नहीं, मैं जो लिटरेचर में है वो देखकर आपको बता रहा हूँ। तो मैंने आपको नींबू का बताया, आपको मैंने जिंजर का बताया और एक और, और मैंने आपको विटामिन सी बताया। अगर और कोई तो विटामिन सी आप ले सकते हैं। एक और प्रैक्टिकल चीज़ जो मैंने पर्सनली यूज़ करके देखी है जो बहुत फ़ायदा करती है वो है एप्पल सिडर विनेगर। ये विनेगर होता है जो कि एस्टिक एसिड होता है, इसका पीएच ऑलमोस्ट सेम होता है जो हमारे स्टमक का होता है। अगर आप हर बार खाने से पहले 10 एमएल के करीब एक गिलास पानी में ले लें तो ये आपको फ़ायदा करेगा। एक मैं कॉशन बताना चाहूँगा कि अगर आप ये स्ट्रॉ के साथ लें तो बेटर है, because in the long run ये दांतों को थोड़ा सा स्टेन कर सकता है। अगर आप इंटरनेशनल लिटरेचर देखेंगे या अमेरिका वगैरह में देखेंगे तो वहाँ बीटेन हाइड्रोक्लोराइड दिया जाता है, जो मेरे को आइडिया नहीं है वो कितना फ़ायदा कर सकता है, क्योंकि मैं आपसे वही बातें बता रहा हूँ जो नॉन कॉन्ट्रोवर्शियल हैं, जो हमारे इंडियन सेटअप में अच्छी तरीके से यूज़ की जा सकती हैं। तो आपको मेरे ख्याल से एलईएस स्फिंक्टर को टाइट करने का तरीका, स्टमक को टोन करने का तरीका और जो नॉन सिंथेटिक ऑर्गेनिक एसिडिटी बढ़ाने वाले रिएजेंट मैंने आपको ये भी बता दीजिए, तो आप ये सब यूज़ करेंगे तो आपको जो जीईआरडी के सिम्टम है वो दूर हो जाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये कंटेंट कुछ अच्छा लगा है जो आपके रिलेशंस में किसी को भी फ़ायदा कर सका कर सकता है, तो मेरे इस वीडियो को आगे शेयर कर देना। और एक रिक्वेस्ट है, ऐसे वीडियो बनाने में मेहनत बहुत लगती है क्योंकि मुझे सब कुछ साइंटिफिक डेटा आपको देना होता है, तो आप इसको अगर आपको पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप सबका मेरे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।